जय हिंद दोस्तों, A2b2 study की यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, फर्स्ट और सेकेंड राउंड की counselling कंप्लीट हो चुकी है। इसके साथ साथ थर्ड राउंड के स्टूडेंट जो हैं वो counselling में बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। जो थर्ड राउंड के जो थर्ड राउंड की counselling है उसके लिए आपको 16 से 18 सितंबर तक का समय दिया गया है। आज 17 सितंबर है, तो आप कल तक, कल शाम 5 पीएम तक आप counselling कर पाएंगे। और अगर आप नए स्टूडेंट हैं, आपने न्यू रजिस्ट्रेशन किया है, तो आप अपना फिर से कॉलेज यानी प्रेफरेंस भी सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आप सभी का रिजल्ट जो है वो 19 सितंबर को जारी किया जाएगा। थर्ड राउंड का जो सीट अलॉटमेंट है वो 19 सितंबर को आपको देखने को मिलेगा। खास बात ये होगी आपके थर्ड राउंड की counselling के रिजल्ट की कि आपका जो भी कॉलेज आपको अलॉट होगा, चाहे वो किसी ब्रांच का कोई भी स्टूडेंट हो, थर्ड राउंड में चाहे वो न्यू रजिस्ट्रेशन के स्टूडेंट हो या फिर वो फर्स्ट और सेकेंड राउंड से फ्लोट करके थर्ड राउंड में आए हुए हों, सभी स्टूडेंट को जो भी थर्ड राउंड में कॉलेज अलॉट होता है वो कॉलेज ऑलरेडी फ्रीज हो जाएगा। फ्रीज यानी वो कॉलेज आपको चुनने की आवश्यकता नहीं होगी, आपको जो भी कॉलेज होगा वो ऑटोमेटिक आपके लिए बाध्य होगा, आपको वो कॉलेज लेना ही होगा हर एक हाल में। अगर आप उस कॉलेज को नहीं लेते हैं तो आप counselling से बाहर हो जाएंगे, और बाहर होने का मतलब ये नहीं कि आप counselling कर ही नहीं पाएंगे। इसके बाद आप फोर्थ राउंड की counselling से फिर से भाग ले पाएंगे। दोस्तों, जो फोर्थ राउंड की counselling होगी वो कब से स्टार्ट होगी, इसके बाद इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। दोस्तों, जो थर्ड राउंड की counselling है ना, वो आपका इसका रिजल्ट 19 सितंबर को आएगा और वो कॉलेज आपका ऑलरेडी फ्रीज हो जाएगा, फ्रीज यानी लॉक हो जाएगा। इसके बाद आप जा कर के 20 से 22 यानी 20, 21 और 22 इन तीन दिनों पर अपने चुने गए, अपने चूज किए गए जो भी हेल्प सेंटर है वहाँ पर जा कर के आप Documents verification यानी डीवी करा सकते हैं। Documents verification और डीवी कराने के बाद आप अपने चुने गए कॉलेज या फिर जो भी कॉलेज आपको मिला हुआ है उसके लिए ऑनलाइन लॉगिन करके फीस पेमेंट 20 से 23 सितंबर के बीच में कर सकते हैं। दोस्तों, अभी तक जो भी counselling कराई गई थी उसमें फीस पेमेंट का समय जो है वो काफ़ी कम दिया जा रहा था, पर जो ये थर्ड राउंड की counselling है ना, इसके लिए आप फीस पेमेंट 20 से 23 सितंबर तक कर सकते हैं। 20 से 23 सितंबर यानी अगर आप 20 सितंबर को डीवी करा के आते हैं तो शाम को 5 पीएम तक आप चाहें तो अपना फीस पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप 20 सितंबर के लिए स्टूडेंट हैं, अगर आपने 20 सितंबर को डीवी यानी Documents verification कराया है तो आप 23 सितंबर को शाम 5 बजे तक, 5 पीएम तक आप counselling कराने के बाद फीस पेमेंट कर सकते हैं। वहीं अगर आप इक्कीस सितंबर को डीवी कराते हैं तो आपको भी 24 आवर का समय दिया जाएगा फीस पेमेंट के लिए। तो जो भी स्टूडेंट जिस भी दिन Documents verification कराता है उस टाइम से उसे 24 आवर का समय दिया जाता है। पर यहाँ पे अगर आप 20 सितंबर को कराते हैं तो इस कंडीशन में आपको 24 और प्लस 12 यानी 36 घंटे का समय फीस पेमेंट के लिए दिया जाएगा। जो भी स्टूडेंट इस कॉलेज इस काउंसलिंग में फीस पेमेंट नहीं करता है वो उसका जो तीन हज़ार रुपये सिक्योरिटी फ़ी है जो उसने कॉलेज को फ्लॉट करने के लिए पेड किया था वो फीस उसका जब्त कर लिया जाएगा, वो फीस उसे रिटर्न किसी भी हालत में नहीं किया जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें। उम्मीद है कि थर्ड राउंड के जितने भी स्टूडेंट हैं उन्हें काउंसलिंग से संबंधित जो भी डाउट है वो दूर हो गया होगा कि थर्ड राउंड में उन्हें फ्रीज करना होगा या फिर ऑटोमेटिक हो जाएगा। दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे और ध्यान दीजिए, जो थर्ड राउंड के स्टूडेंट हैं ना, जो थर्ड राउंड में काउंसलिंग कर रहे हैं या फिर वो फर्स्ट या फिर सेकेंड राउंड से फ्लोट करके थर्ड राउंड में आए हुए हैं, उन्हें थर्ड राउंड में फ्लोट ऑप्शन चूज करने का भी ऑप्शन नहीं मिलेगा, वो फ्लोट नहीं कर सकते। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। थर्ड राउंड में जो भी स्टूडेंट होंगे, चाहे वो फ्रीज करके आए हो या फिर फ्लोट करके आए हो या फिर न्यू रजिस्ट्रेशन थर्ड राउंड में किए हो, उनका कॉलेज ऑटोमेटिक फ्रीज हो जाएगा।